बलोदा बाजार हिंसा और आगजनी मामले में पुलिस ने शास के शिक्षक यादराम हिरवानी और एक युवक तिलक धृत लहरे को गिरफतार किया है शिक्षक को हिंसा और आगजनी घटना में महत्वपूर्ण भूमी का होने के आरोप में गिरफतार किया गया है इससे पहले भी इस मामले में एक शाष की शिक्षक मोहन बंजारे की गिरफतारी हो चुकी है आगजनी कांड में अब तक 173 आरोपियों की पुलिस गिरफतार कल चुकी है बतादे की गिरौदपूरी धाम में सतनामी समाच के धारविकिस्थल जैतखाम में तोडफोड के विरोध में 10 जून को हजारों लोगों ने कलेक्टरेट के पास प्रदर्शन किया था इसके बाद उपद्रवियों ने कलेक्टर और SP कार्याले को आग के हवाले कर दिया था